फ्रेंड्स, अगर आप ज़मीन की रजिस्ट्री करवा रहे हैं, कोई भी प्लॉट ज़मीन, तो आप रजिस्ट्री ऑफिस में रिश्वत से अगर बचना चाहते हैं तो कैसे बचें? देखिए, अगर आपको रिश्वत से बचना है तो आप कुछ नियमों को जान लें रजिस्ट्री ऑफिस के लिए, ठीक है। देखिए, जब भी आप कोई प्रॉपर्टी रजिस्ट्री करवा रहे हैं तो एडवोकेट कुछ गलतियाँ आपसे करवाते हैं और वही गलतियाँ करा के रजिस्ट्री ऑफिस में वो आपको रिश्वत दिलवाते हैं और रिश्वत का फिर थर्टी फोर्टी परसेंट खुद भी लेते हैं। तो इसलिए आप पहले ही बच सकते हैं। अब कैसे बचें वो आप जान लीजिए साथियों। देखिए, रजिस्ट्री ऑफिस में रिश्वत देने से कैसे बचें। सबसे पहले अगर देखिए आप रिश्वत से बचना है तो आपको सभी कानूनों को पालन करना होगा। अगर आपने कानूनों का पालन किया होगा तो अधिकारी की ये हैसियत नहीं है कि वो आपसे पैसा मांगे या मान लीजिए आपको वहाँ से लौटा सके, ठीक है। वो कमी निकालेंगे तभी तो आपसे पैसा ले पाएंगे। तो देखिए, सबसे पहले क्या करें, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा साथियों, जैसे सबसे ज़्यादा जो रिश्वत ली जा रही है वो ली जाती है स्टाम्प चोरी के मामले में, ठीक है। या मान लीजिए आप प्लॉट है, आपके प्लॉट पे टीन सेट पड़ा है, आप टीन सेट नहीं दिखा रहे हैं, अब आप खुद भी चोरी कर रहे हैं तो भाई रिश्वत तो देना पड़ेगा, पहली चीज़ तो ये है, ठीक है। या मान लीजिए आपका जो है वो ट्वेंटी फीट की रोड पे मकान है, आप सोलह फीट की भी दिखा रहे हैं, तो देखिए रिश्वत भी आप दे रहे हैं और अपना काम गलत कर रहे हैं वहाँ पे, क्योंकि आपका मकान अठारह फुट की रोड पे था, आपने दिखा दिया सोलह की फुट पे, तो आप अपना नुकसान कर रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले स्टाम्प चोरी ना करें। तीसरा जो सबसे बड़ा है जहाँ पे रिश्वत ली जा रही है साथियों, वो सबसे बड़ी चीज़ है, ठीक है। एक चीज़ मैं आपसे और कहना चाहता हूँ साथियों, कई लोग बेहतर कानूनी सलाह लेना चाहते हैं तो आप ओनली फिफ्टीन रुपये में, पंद्रह रुपये में जो है आप बेहतर कानूनी सलाह लेना चाहते हैं ले सकते हैं। हमारा जो भी मान लीजिए कॉन्टैक्ट जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा कि आप हमसे कैसे कॉन्टैक्ट करें। कॉल मी फोर से आप बात कर सकते हैं। कॉल मी फोर कैसे उपयोग करते हैं वो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बताया गया है, ठीक है साथियों। तो देखिए वहाँ पे जो है पैसों का कानूनी लेन देन करें। अब देखिए साथियों, कानूनी लेन देन क्या, जैसे मान लीजिए आपने किसी को रजिस्ट्री जो है सात लाख रुपए उसमें जो है दिखाया है, ठीक है। मान लीजिए सात लाख रुपए में ज़मीन खरीद रहे हैं, दस में खरीद रहे हैं, पंद्रह में खरीद रहे हैं, आपने सात लाख रुपए उसमें दिखाया है, तो सात लाख रुपए जो है वो आप आर टी जी एस से दें और उसमें मेंशन करें कि भाई मैंने आर टी जी एस से दिया, ठीक है। अगर आप नगद देंगे तो वो क्या कहेंगे, भाई नगद का प्रावधान नहीं है, आयकर अधिनियम धारा एक है उसमें भी प्रावधान नहीं है, आप नगद नहीं दे सकते, हम रजिस्ट्री नहीं करेंगे। तो ये चीज़ आप करें भाई, आप पैसों का लेन देन एकदम कानूनी तरीके से करें, उसमें आपको भी बेनिफिट्स रहते हैं कि आपकी रजिस्ट्री कैंसिल नहीं होगा, ठीक है। इसके बाद साथियों मैं आपको बता दूं कि चौधरी का डिस्क्रिप्शन जो है वो सही तरीके से करें। अगर मान लीजिए आपके टू साइड रोड है तो टू साइड करवाएं, यानी कि देखिए ये है कि आप स्टाम्प चोरी मत करें, पैसों का लेन देन सही से करें और जो बंदा बेच रहा है उसके अभिलेख आप लेके जाएं, आपको एक पैसा रिश्वत नहीं देना है, आपका कोई भी व्यक्ति कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता है कभी भी, ठीक है। और अगर मान लीजिए फिर भी आपके डाउट्स हों तो मैंने सबसे सरल जो है आपके लिए सबसे कम सस्ता एडवाइस के लिए मैंने आपके लिए इंतजाम कर रखा है। आप अभी डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहाँ मैंने आपको सब कुछ बताया। कॉल मी फोर से आप मुझसे कैसे संपर्क कर सकते हैं साथियों। धन्यवाद।